मुख्या यूग्य आधेतनाथ और उप मुख्य मंत्री वा स्वास्थ मंत्री पर्जेस पाथाक उत्रप्रदेश स्वास्थ महक्मे को जुधारने के लाखू प्रयास और करूडों का बजट खर्च करते हैं लेकिन उत्रप्रदेश के स्वास्त महेकमे की लोग उनके इन प्रयासों को खुले आम ठेंगा दिखाते हुए नजर आते हैं कई बार उत्रप्रदेश के कई जिलों के अस्पताल की वीडियो वाइरल होती हैं में दिखती हैं जिसमें कई मरीजों के तीमारदार अपने परिजनों को गोद में उठा कर ले जाते हैं तो कोई अपने कंधे पर डाल कर ले जाता हुआ दिखता है ऐसा ही एक वीडियो उत्रप्रदेश के देवरिया जिले से वाइरल हो रहा है जिसमें एक बेटा एक अपनी बीमार मा को कंधे पर डाल कर देवरिया के जिला अस्पताल के प्रांगर से इमर्जेंसी ले जा रहा है और कह रहा है कि यह रेफर केस है, मेरी मां की हालत बहुत सीरियस है, उसके बाद भी मैंने स्ट्रेचर मांगा और किसी ने मुझे स्ट्रेचर नहीं दिया और स्वास्त मंत्री वा उपु मुख्य मंत्री पुर्जेस पाठक से गोहार लगा रहा है कि ऐसे जिलास्पताल के करमचारियों के खिलाफ कारेवाही की जाने चाहिए ताकि आगे से किसी मरीज के तीमारदार को अपने मरीज को कंधे पर डाल कर नहीं ले जाना पड़े वीडियो शोचल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है और इस वीडियो को ट्युटर पर मनोज काका नाम के फिटर अकाउंट से शेयर किया गया है आपका इस वीडियो के बारे में क्या कहना है हमें कमेंट करके ज़रूर बताईए इनकी आलात देख लिए और यह देख लिए कि यहां पर इस्टेचर खड़ा है खाली है जो कि हमें इस्टेचर नहीं दिया गया यह अंकल जी है यह भी इस्टेचर नहीं दिये यहां पर भी खाली मानते रहे गए इस्टेचर नहीं मिला हमको और देख लिए इनका हालत देख लिए यह आलत है इनका और यही देवरिया का कड़तूत है सच में यह है आप लोग सपोर्ट कीजिए वीडियो के इतना सेर कीजिए कि इस देवरिया का पूरा नक्सा बदल ले अस्पीटल का इन लोग को कुछ समझ नहीं आ रहा है दोदो इस्टेचर खाली लेकिन अंगने पे नहीं मिला कि आप बुट को लेगा है